Rajasthan यानी बगावत का दूसरा नाम, फिर चाहे मैदान जंग का हो या मोहब्बत का। जब पूरा मुल्क मजहबी कट्टरता की आग में झुलस रहा था, रेडक्लिफ की खींची गई एक लकीर के इर्द गिर्द हिंदू व मुसलमान के खांचों में बट रहा था, तब इसी मजहबी उन्माद से बगावत करके राजस्थान की इस मिट्टी से एक मोहब्बत जवान होती है, जो पूरे मुल्क को मोहब्बत का पैगाम देती है। इसी राजस्थान के एक लड़के ने मोहब्बत की वो इबारत लिखी थी जिसके हर लफ्ज के मायने इश्क हैं, जिसके हर लफ्ज के मायने मोहब्बत की बगावत है। आज आपको राजस्थान के सत्तर वर्षों के सियासी सफ़र की सबसे बागी मोहब्बत की सबसे अमर दास्तान सुनाने आए हैं, यानी राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री Barkatullah Khan और उषा मेहता का वो इश्क, जो इश्क अपने आप में उस तेजाब की तरह था जिसने मजहबी उन्माद की तमाम धारणाओं का पलीता जला दिया था। यकीन मानिए, ये मोहब्बत उस दौर में जवान होती है जब धार्मिक एकता की बात करना तलवार की नोक पर चलने जैसा था, तो ये तो हिंदू और मुसलमान की मोहब्बत थी। सोचिए जनाब, धर्म के ठेकेदारों ने ना जाने कितनी बाधाएँ खड़ी की होंगी, मगर इन तमाम बाधाओं को पार कर कैसे उषा मेहता और Barkatullah Khan की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँचती है। यकीन करिए, कहानी सुनते सुनते आप ये भूल जाएँगे कि ये किसी सियासतदार की कहानी है। लगेगा मानो सत्तर एम एम का सिनेमा चल रहा है, जिस सिनेमा को देखने के बाद चेहरे पर मुस्कान होगी और जहन में सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत की मिठास। चलिए हमारे साथ साल 1920, राजस्थान का दिल जोधपुर। जोधपुर के एक बड़े व्यापारी परिवार में जन्म होता है बरकत मियां का। परिवार व्यापारिक था तो आर्थिक समस्या की कोई गुंजाइश नहीं थी। बरकत मियां आराम से शुरुआती शिक्षा दीक्षा में प्रवीण होते हुए आगे बढ़ते गए। जब बारी उच्च शिक्षा की आई तो तमाम उच्च शिक्षण संस्थानों की तलाश शुरू हुई, जो तलाश समाप्त होती है लखनऊ विश्वविद्यालय में। और जोधपुर से बरकत मियां उड़कर पहुँचते हैं लखनऊ और लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण में दाखिला कराते हैं लॉ में। उस दौरान सभी वकील बन रहे थे ना, नेहरू, गांधी, पटेल, सब वकील, एक ही धंधा था। अगर पढ़ाई में अच्छे हो तो वकालत की डिग्री करो, काला कोट पहनो, वकालत करने पहुँच जाओ। कभी ना कभी किस्मत खुल गई तो सियासत में भी आगे आ ही जाओगे। खैर बरकत मियां के साथ भी यही होने वाला था, सोच के नहीं गए थे बरकत मियां। तो लखनऊ विश्वविद्यालय में पढ़ाई लिखाई शुरू हुई। शुरुआती दिनों में तो बरकत मियां की छवि कुछ ऐसी थी कि मानो बिल्कुल सीधा साधा, केवल पढ़ाई लिखाई में ध्यान देने वाला, किताबी कीड़ा टाइप का विद्यार्थी जो सीधा हॉस्टल से फैकल्टी, फैकल्टी से हॉस्टल। मगर धीरे धीरे विश्वविद्यालयी कर्तव्य अपना असर दिखाते हैं और बरकत मियां तीसरे चौथे बरस तक आते आते लखनऊ विश्वविद्यालय के सबसे प्रवीण कर्तव्य विद्यार्थियों की गिनती में शुमार हो जाते हैं। अब ये कर्तव्य विद्यार्थी कौन होता है? कर्तव्य विद्यार्थी माने वो विद्यार्थी जो पढ़ाई लिखाई के अलावा जो दूसरे कार्य होते हैं उनके संपादन करने में बिल्कुल प्रवीण होता है।
तो विश्वविद्यालय के तमाम प्रक्रमों में अपनी महनीय भूमिका निभाने के कारण बरकत मियां कर्तव्य छात्रों की गिनती में शुमार थे। माने जूनियर्स की रैगिंग करना, जूनियर्स के साथ तमाम तरीके की बातें, जैसा आप सोच सकते हैं अगर आप विश्वविद्यालय में पढ़े होंगे तो फैकल्टी की तमाम बातें मालूम होंगी। खैर, ऐसा ही एक रोज था और लॉ फैकल्टी के सीनियर्स जूनियर्स का इंट्रो लेने हॉस्टल में घुसते हैं। अब वो दृश्य बड़ा कमाल का होता है जब सीनियर्स आ रहे होते हैं और जूनियर्स की बत्ती गुल होती है, क्योंकि सीनियर्स के सामने इंट्रो देना पड़ेगा। अब बरकत मियां अपने कुछ साथियों के साथ पहुंचते हैं जूनियर्स के हॉस्टल में और तमाम जूनियर्स को खड़ा करते हैं लाइन में, चलो चलो बताओ अपना इंट्रो। अब भाई सीनियर्स के सामने शुरुआत में किसकी बोलती खुलती है, सब धीरे धीरे इंट्रो देना शुरू करते हैं। अचानक एक लड़की खड़ी होती है, पतली दुबली सी खड़ी होती है और पूरे तेवर में बोलती है, नाम उषा मेहता, वैसे आप मुझे सिर्फ उषा बुला सकते हैं क्योंकि मैं इस जाति धर्म के मामले में विश्वास नहीं करती हूं। ये वो दौर था जब धर्म सबसे बड़ी अस्मिता का प्रतीक बन चुका था और अगर लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण में खड़ी होकर कोई लड़की ये बात कह दे कि मेरे लिए धर्म और जाति के मायने नहीं है, तो बात बरकत मियां के दिल में घर कर गई। क्योंकि बरकत मियां के ख्यालात भी कुछ ऐसे ही थे। बरकत को लगा मामला तो सेम सेम है। जैसे सारे सीनियर्स उषा मेहता की तरफ आगे बढ़े, बरकत ने तुरंत सबको रोका, नहीं नहीं नहीं, इस लड़की को छोड़कर बाकी जिसके साथ जो चाहे वो करो, लेकिन इस लड़की के पास मत जाना। सारे दोस्त बरकत की ओर देखते हैं, मुस्कुराते हैं और फिर चले जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। वो दिन था कि उसके बाद बरकत मियां हर रोज उषा मेहता के हॉस्टल के इर्द गिर्द नजर आने लगे थे। फैकल्टी से हॉस्टल जाते समय, हॉस्टल से फैकल्टी आते समय उषा मेहता हर रोज देखती थी उनके हॉस्टल के गलियारे में कभी एक किताब लिए हुए उस खंभे के किनारे टिके हुए एक लड़का खड़ा है, कभी एक किताब हाथ में दबाए हुए दूसरे लड़के के साथ बात करता वो लड़का वहां खड़ा है। हर रोज एक ही लड़का अपने हॉस्टल के कमरे के इर्द गिर्द उषा मेहता देखा करती थी। एक रोज की बात है, फैकल्टी से हॉस्टल अपने घर की तरफ आ रही थी, देखा गलियारे में फिर वही लड़का खड़ा है। लड़का जैसे ही उषा की तरफ आगे बढ़ा, उषा झट से अपने कमरे के अंदर जाती हैं और डोर अंदर से बंद करती हैं। अंदर उनकी सीनियर बैठी हुई थी। उषा मेहता अपनी सीनियर से पूछती हैं, ये लड़का कौन है, इसे रोज देखती हूं मैं अपने हॉस्टल के इर्द गिर्द, कभी गलियारे में रहता है, कभी गार्डन में खड़ा रहता है, कभी किसी के साथ बात करता रहता है, मगर रहता इधर ही है, है कौन ये? सीनियर ने बताया, ये बरकत मियां है, बड़े तरकीबी आदमी हैं, इनके पास हर चीज की तरकीब है और कमाल के करतबी भी हैं। अब करतब और तरकीब इन दोनों का मेल जोल होता है तो टिपिकल विश्वविद्यालयी टपोरा आदमी बनता है। जैसी छवि बरकत मियां की चौथे बरस तक आते आते पूरे विश्वविद्यालय में बन चुकी थी।
खैर, उषा मेहता के जहन में ये बरकत मियाँ का पहला इंट्रो था, यानी विश्वविद्यालय का सबसे टपोरी छात्र। तो उषा मेहता समझ चुकी थी कि इस लड़के को ज़्यादा भाव वाव देना नहीं है, इससे ज़्यादा बात बात करनी नहीं है, ये ऐसे उलूल जुलूल की बातें करता है केवल। अब जिस लड़के का पहला ही इंट्रो किसी लड़की के जहन में ऐसा बन जाए तो इस रिश्ते का भविष्य क्या हो सकता है? वही हो सकता है जो आने वाले दिनों में होने वाला था। यानी बरकत मियाँ दो शब्द के लिए तरस गए थे कि उषा मेहता उनसे दो शब्द बोलने। खूब आगा पीछा किया, लेकिन उषा कुछ बोलने को तैयार ही नहीं थी। दो मिनट, यानी एक सवाल का जवाब तक देने को नहीं तैयार थी। माने वो तमाम हथकंडे अपना लिए थे जो विश्वविद्यालय के तमाम लड़के अपनाते हैं, मगर उन तमाम हथकंडों का उषा मेहता पे असर नहीं होने वाला था। ये उषा मेहता थी तेज तर्रार तेवर के लिए जाने जाने वाली। खैर, बरकत मियाँ ऐसे लगातार कोशिशों में जुटे थे कि एक दिन बरकत मियाँ के कोशिश रंग ला गई। अब कहते हैं ना, अगर लगातार मेहनत करते रहो तो फल मिल ही जाता है। एक दिन कैंटीन में बैठ के बरकत मियाँ खाना खा रहे थे। सामने देखा तो उषा मेहता भी अपनी प्लेट लेके बरकत मियाँ की ही तरफ़ आ रही हैं। बरकत मियाँ ने सोचा, खैर, हमारी टेबल पे तो बैठेंगे नहीं, दूसरी टेबल पे बैठ जाएँगी। मगर ये क्या, उषा मेहता बरकत की टेबल के ही पास खड़ी होकर इधर उधर देख रही थी। बरकत मियाँ ने अगल बगल देखा तो देखा अच्छा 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 यानी कोई सीट खाली नहीं है और एक ही चेयर खाली है, वो है मेरी टेबल के सामने वाली। बरकत मियाँ की बाछें खिल गई, वाह भाई, यानी फल मिल गया इतने दिनों की मेहनत का। बरकत मियाँ उषा मेहता की ओर देखते हैं, बोलते हैं, बैठिए उषा जी, बैठिए। उषा मेहता बरकत की तरफ़ देखती हैं, फिर सोचती हैं, चलो जैसा भी है, कौन सा बात करने की ज़रूरत है, जल्दी से खाना खा के उठ जाएँगे। चेयर साइड करती हैं, बैठ जाती हैं। बरकत मियाँ उषा की नज़रों में देखते हैं और फिर कहते हैं, अच्छा आप ही थी ना वो जो उस दिन सीनियर्स के सामने कह रही थी कि मेरे लिए जाति धर्म के कोई मायने नहीं है। उषा ने कहा, बिल्कुल कोई मायने नहीं है। बरकत मियाँ बोलते हैं, सच में? उषा कहती हैं, बिल्कुल कोई शक, मैंने कहा तो बिल्कुल सच कहा। बरकत मियाँ ने कहा, अच्छा अच्छा अच्छा, तो मैं मुसलमान हूँ, Barakatullah Khan, और आप Hindu, मैं भी खाना खा रहा हूँ और आप भी खाना खा रही हैं। उषा ने कहा, तो? बरकत मियाँ ने कहा, अगर मेरी थाली में, यानी जिस थाली में मैंने खाना खाया है, अगर इस थाली में खाना आप खा लें तो मैं समझ जाऊँगा कि वाकई आपके लिए जाति और धर्म जैसे कोई विषय नहीं है। उषा मेहता कहती हैं, इसके लिए ये सब करने की जरूरत नहीं है, मेरे लिए वैसे ही जाति और धर्म के कोई मायने नहीं है। बरकत मियाँ उषा की तरफ देखते हैं, कहते हैं, सोच लीजिए, अगर आपने आज मेरी थाली में खाना नहीं खाया तो पूरे विश्वविद्यालय में जाके बताऊँगा कि ये जो उषा मेहता कहती रहती है ना कि इनके लिए जाति और धर्म के कोई मायने नहीं है, सब बकवास बात है, मेरे साथ खाना तो खाया नहीं इन्होंने, क्योंकि मैं मुसलमान था इसलिए। उषा मेहता गुस्साते हुए देखती हैं बरकत की तरफ, अभी बरकत की थाली उठाती हैं, अपने पास रखती हैं और अपनी थाली बरकत की ओर साइड करती हैं और पूरा खाना बिना बोले खत्म करती हैं।
मगर बरकत मियाँ तो खुश इसी बात से थे कि चलो उनकी बात का जवाब तो दिया था उषा मेहता ने, बातचीत ना हो ना, चलो कोई बात नहीं, शुरू तो हो मामला। खाना खत्म करने के बाद उषा गुस्सा के बरकत से कहती हैं, देख लिया, अब तो समझ में आ गया ना, मेरे लिए जाति और धर्म के कोई मायने नहीं है। बरकत ने कहा, जी जी, बिल्कुल, अच्छे से समझ में आ गया, आपके लिए जाति और धर्म जैसे कोई विषय नहीं मायने रखते हैं। खैर, ये बड़ी अच्छी विषय है आपकी और मेरी भी यही आदत है, मेरे लिए भी जाति और धर्म जैसे कोई विषय मायने नहीं रखते हैं। उषा ने कहा अच्छा। बरकत ने कहा, और क्या, तभी तो देखिए मैंने आपकी थाली में खाना खा लिया। उषा थाली देखती हैं और फिर मुस्कुरा के उठ जाती हैं। ये थालियों की अदला बदली से शुरू हुई दास्तान थी जो बस चंद महीनों के भीतर लखनऊ विश्वविद्यालय की सबसे मशहूर कहानी बनने वाली थी। धीरे धीरे उषा और बरकत में बातचीत शुरू होती है और महीने, दो महीने, तीन महीने गुजरते गुजरते उषा और बरकत के बीच जो असहजता की दीवार थी वो टूट चुकी थी और दोनों एक दूसरे के जरा करीब आ चुके थे। उषा को भी लगने लगा था जैसा तैसा भी है लड़का, ठीक ही है, इतना बुरा भी नहीं है। और ये जो ठीक ही है, इतना बुरा भी नहीं है वाला टैग है ना, ये जब लग जाता है तो संभावनाओं के कपाट खुल जाते हैं। और बरकत मियां तो पहली नजर से ही गिरफ्तार थे भाई साहब, तो बरकत मियां के लिए तो दूसरा चांस था ही नहीं। और उषा मेहता के जहन में जगह बनाने के लिए बरकत मियां जो इतने दिनों से मेहनत कर रहे थे, अब वो धीरे धीरे रंग लाने लगी थी। और उषा मेहता और बरकत की ये कहानी लखनऊ विश्वविद्यालय में धीरे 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 मशहूर हो रही थी। धीरे धीरे उषा और बरकत की इस कहानी के मामले में एंट्री होती है संस्कृति रक्षक दलों की। ये हर जगह मौजूद होते हैं, जिन्हें संस्कृति के झंडा बरदार बनने की आदत होती है। वो दौर भी ऐसा था, नाजुक, मजहबी कट्टरता की आग सुलग रही थी। ऐसे में मामला हिंदू मुसलमान का था तो संवेदनशीलता चरम पे थी। बस लखनऊ विश्वविद्यालय के अंदर जो सुसुप्तावस्था में तमाम संस्कृति रक्षक दल बैठे हुए थे, सक्रिय हो गए। माने कोशिश की जाने लगी कि जैसे तैसे उषा और बरकत को मिलने ना दिया जाए। अच्छा, ये इश्क की आग है ना जनाब, जितना दबाने की कोशिश करेंगे ना उतना भड़कती है। माने अभी तक तो उषा मेहता को लगता था कि बरकत से ना भी मिले तो चले, मगर अब जब जानबूझ के बरकत से नहीं मिलने दिया जा रहा है, तब उषा का दिल मानता ही नहीं था बरकत से बिना मिले। और बरकत तो उषा से बिना मिले रात को सोते ही नहीं थे। बस बरकत और उषा ने इन संस्कृति रक्षक दलों से बचने का एक उपाय ढूंढा और शाम होते ही लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण से जरा दूर हटके बाहर मुलाकात करने लगे। और ये मुलाकातें धीरे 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 रूहानी होती चली गईं। और एक बरस होते होते दोनों को इल्हाम हो चुका था कि दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। विचार से लेके एक एक विचारिक अंग तक सब कुछ मिल चुके थे, वैचारिकी मेल खा रही थी और एक दूसरे के इश्क में पूरी तरह से बरकत और उषा गिरफ्तार हो चुके थे। खैर, इसी बीच गर्मी की छुट्टियां आती हैं और बरकत जोधपुर चले जाते हैं, क्योंकि घर वालों का बुलावा था।
अब जिस्म तो जोधपुर में है, मगर दिल लखनऊ में अटका है। जोधपुर से लखनऊ की दूरी मानो इतनी खल रही थी बरकत को कि जी कर रहा था अभी लखनऊ चले जाएँ। मगर ये हुआ कि चलो घर वालों का भी ख्याल रखना है तो 10-15 दिन यहीं रह लेते हैं। मगर 10-15 दिन में कुछ तो किया जाए। तो बरकत ने उठाया कागज़ और उठाई कलम और पूरे दिल का हाल उतार डाला खत में और उषा मेहता के लिए पोस्ट ऑफ़िस डिलीवर करने के लिए निकल पड़े। मगर गड़बड़ ये हो गई कि पोस्ट ऑफ़िस से खत निकलने से पहले वो खत न जाने कैसे बरकत के घर वालों के हाथ लग गया। अब बरकत के घर वालों के हाथ खत लग गया तो बरकत के घर वालों को मालूम चल गया कि बरकत मियाँ के दिल और जहन दोनों में उषा मेहता बसी हुई है। अब मामला यहाँ भी Hindu मुसलमान का था। Hindu मुसलमान की आग तो यहाँ भी भड़की हुई थी। तो परिवार वालों को लगा उषा मेहता वाला ख्याल ज़्यादा से ज़्यादा मज़बूत बने, इसके पहले अभी इसी वक्त बरकत मियाँ की शादी ब्याह कर दो ताकि सारा मामला ही खत्म। अब घर वाले लग गए रिश्ता ढूँढने में। अच्छा रिश्तों की तो कमी नहीं थी। भाई साहब, बरकत मियाँ जैसा पढ़ा लिखा लड़का, इतना स्मार्ट, हैंडसम, लखनऊ विश्वविद्यालय में पढ़ने वाला, खानदान भी ऐसा कि पूरे जोधपुर में जलवा, तो लड़कियों की कमी थी, रिश्ते दर रिश्ते आने लगे बरकत के लिए। अच्छा बरकत को एक बात मालूम नहीं थी। एक दिन ऐसे ही बरकत को मालूम चला कि इनकी शादी करवाई जा रही है। चट मंगनी पट ब्याह के चक्कर में है पूरे परिवार वाले, चाह रहे हैं गर्मी की छुट्टी के पहले बरकत की शादी हो जाए। बरकत को लगा ये तो मामला पूरा का पूरा हाथ से निकल गया। बरकत ने सोचा इसका एक ही उपाय है और आधी रात बरकत लेटर लिख के घर वालों के नाम के विश्वविद्यालय में बड़ा आवश्यक कार्य है, परीक्षा से जुड़ा हुआ कार्य है, और लिख के आधी रात दो कपड़ा बैग में डाला, भागते भूत लंगोटी सही, कौन पूरी पैकिंग करने बैठता है, तब तो फिर पूरे घर को मालूम चल जाएगा। और जल्दी से आधी रात निकल गए जोधपुर से और अगले दिन पहुँच गए लखनऊ। घर वालों ने सुबह लेटर पढ़ा तो घर वालों को मालूम तो चल चुका था कि क्या होने वाला है और क्यों गए हैं बरकत, मगर घर वालों ने सोचा चलो अब कर ही क्या सकते हैं। बरकत मियाँ आ गए लखनऊ विश्वविद्यालय और लखनऊ विश्वविद्यालय में आते ही दिल को मिला सुकून, चूँकि सामने आई उषा की शक्ल। दोनों को लगा चलो मोहब्बत मुकम्मल हुई, अब एक दूसरे के साथ लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण में ही सुकून के पल गुजारेंगे, एक दूसरे के साथ तो कम से कम रहेंगे। मगर वो कहते हैं ना, मोहब्बत में इम्तिहान ना हो तो मोहब्बत मोहब्बत नहीं होती है। ये इश्क नहीं आसान, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। ऐसे ही थोड़ी कह गया था गालिब आज से 800 बरस पहले। इन दोनों की मोहब्बत में भी अभी कई इम्तिहान आने बाकी थे और सबसे बड़ा इम्तिहान तो बस मुंह बाए सामने खड़ा था। एक सवाल, आगे उषा और बरकत एक दूसरे के साथ कैसे रहेंगे? उषा और बरकत का साथ लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण में अब नहीं निभने वाला था।
सोच रहे होंगे, इसमें क्या समस्या है भाई, विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, पढ़ते रहेंगे। जनाब, इसमें पेच ये था कि बरकत मियां उषा मेहता से बड़े थे और बरकत मियां का कोर्स कंप्लीट होने वाला था, जबकि उषा मेहता का भी एक बरस का कोर्स बाकी था। सवाल यही था कि अगर विश्वविद्यालय से पास आउट होकर बरकत निकल जाएंगे तो बरकत और उषा एक दूसरे के साथ कैसे रह पाएंगे। एक शाम ऐसे ही एक दूसरे के साथ बैठ के इसी सवाल के जवाब की तलाश कर रहे थे दोनों कि अचानक बरकत उषा का हाथ पकड़ते हैं और उषा से कहते हैं, चिंता मत करो उषा, मुझे मिल गया इस सवाल का जवाब, हम दोनों साथ रहेंगे और पक्का रहेंगे। उषा बरकत की ओर देखती हैं, बोलती हैं, कैसे? बरकत कहते हैं, लॉ की पढ़ाई तो कर रहा हूं मैं, पांच साल पूरे हो जाएंगे, पढ़ाई पूरी हो जाएगी, अब इसके बाद करना क्या है, काला कोट पहनूंगा, वकालत करने चला जाऊंगा, यहीं लखनऊ की अदालत में वकालत करूंगा, मैं वकील बन जाऊंगा, तुम पढ़ाई करती रहना, दोनों यहीं लखनऊ में साथ में रहेंगे। उषा को भी लगता है चलो इस इम्तिहान से तो अव्वल दर्जे से उत्तीर्ण होके निकल गए, मगर जिसे वो एक इम्तिहान से अव्वल दर्जे से उत्तीर्ण होना समझ रही थी, वो असल में एक सबसे बड़े और दूसरे इम्तिहान का मुहाना था, जो इम्तिहान अब कुदरत लेने वाली थी बरकत और उषा के इश्क की। अचानक बरकत के घर में एक आकस्मिक घटना घटती है जिसकी वजह से बरकत को जोधपुर जाना पड़ जाता है। बरकत जोधपुर जाते हैं और इसी बीच Rajasthan के एक बड़े कांग्रेस नेता बरकत के घर आए हुए होते हैं। वो 1946 की कैबिनेट मिशन के बाद हुए जो भारत के चुनाव थे, उन चुनाव के सिलसिले में Rajasthan की लोकप्रिय सरकार, एक लोकप्रिय टैग होता है जो Rajasthan की पहली गवर्निंग सरकार थी, उस सरकार के संबंध में बरकत मियां के खानदान से, यानी बरकत मियां के तमाम बड़े बुजुर्गों से बातचीत करना। जोधपुर का बड़ा रसूखदार खानदान था तो बातचीत होनी बनती थी। इसी बातचीत के क्रम में वो नेता महोदय बरकत के पिताजी के सामने एक प्रस्ताव रखते हैं कि हम अपनी Rajasthan की पहली लोकप्रिय सरकार बना रहे हैं और इसमें आपकी बिरादरी की भी नुमाइंदगी चाहते हैं, यानी एक मुस्लिम चेहरा चाहते हैं, तो आप अपने परिवार के किसी एक व्यक्ति का नाम बता दीजिए, हम उसे वजीर बना देते हैं। बरकत के परिवार वाले एक दूसरे का चेहरा देखते हैं और फिर तय होता है कि अच्छा मौका है बरकत को उलझाने का, अच्छा मौका है बरकत को यहीं जोधपुर में फंसा के रखने का। ऐसा करते हैं, बरकत का नाम सुझा देते हैं, अगर बरकत सियासत में चला गया तो धीरे धीरे ही सही सियासत में उलझ जाएगा, और अगर सियासत में उलझ गया तो धीरे धीरे ही सही उषा को भी भूल ही जाएगा। बस परिवार वालों ने बरकत का नाम सुझा दिया और देखते ही देखते बरकत मियां Rajasthan की पहली लोकप्रिय सरकार में वजीर बना दिए गए, यानी मंत्री बन गए।
और बरकत के परिवार वालों ने उस कांग्रेसी नेता को यह हिदायत भी दे दी थी कि किसी भी कीमत पर बरकत को खाली ना होने दीजिएगा, खूब काम दीजिएगा, इतना उलझा के रखिएगा कि बरकत को मौका ही ना मिलने पाए कहीं जाने का, और बरकत लखनऊ तो बिल्कुल नहीं पहुंचना चाहिए, इसकी ज़िम्मेदारी आपकी भी है और हम लोग भी ज़िम्मेदारी निभाएँगे ही। वो दिन था कि बरकत मियां के परिवार वालों ने मानो गिद्ध दृष्टि लगा दी थी, माने रात के समय भी बरकत को अकेले नहीं छोड़ते थे कि बरकत लखनऊ ना चले जाएँ। और इसी बीच तमाम सियासी काम सौंपे जाने लगे। देश आजाद होने की प्रक्रिया में था तो ये तमाम काम भी बहुत महत्वपूर्ण जनाई पड़ते थे। बरकत इन कामों में भी फंसने लगे। बार बार लखनऊ जाने का दिल भी करता था, मगर लखनऊ जाने नहीं दिया जाता था, क्योंकि सरकार से लेकर परिवार तक सब कोई बरकत के लखनऊ जाने के खिलाफ हो चुका था। तो बरकत एक परिस्थिति के जाल में फंस चुके थे। बरकत चाह कर भी जोधपुर से निकल लखनऊ पहुंच नहीं पा रहे थे और वहां लखनऊ में उषा बरकत का इंतजार करती रह गई। हफ्ते गुजर गए, महीने गुजर गए, बरकत नहीं आए। उषा हर शाम देखती थी कि शायद अब बरकत आए, शायद आज बरकत आ जाए, शायद आज बरकत आ जाए, मगर बरकत नहीं आए। उषा इंतजार करती रह गई। उषा की सहेलियों ने कहा, छोड़ दो बरकत को, बरकत के घर वालों ने बरकत की दूसरी शादी करवा दी होगी, छोड़ दो बरकत को, अपनी जिंदगी में आगे बढ़ो। इधर बरकत का दिल उषा में ही अटका हुआ था। इस एक बरस में भी न जाने कितनी बार शादियों की कोशिशें कराई गई बरकत की, मगर बरकत नहीं माने। हर बार कोई ना कोई अड़ंगा डाल देते थे, क्योंकि दिल में उषा की तस्वीर बसी हुई थी और उषा के लिए वो एक बरस सदी समान हो गया था। लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रांगण में बरकत का इंतजार करते करते उषा न जाने कितनी रातें जाग जाग के गुजार देती थी, ये सिर्फ उषा की सहेलियों को ही पता था। ऐसा ही एक रोज था, उषा बहुत परेशान थी। तो उषा की परेशानी को देखते हुए उषा की सहेलियों ने तय किया कि उषा को कुछ ऐसा बता देते हैं जिससे उषा कम से कम इस गम से निकले तो सही कि बरकत नहीं आए, कम से कम इस उम्मीद से तो निकले कि बरकत अब नहीं आएगा, ताकि जिंदगी में अपनी आगे बढ़े। उन सहेलियों ने मिलके उषा के दिमाग में एक कहानी गढ़ दी कि बरकत के परिवार वालों ने बरकत की दूसरी शादी करा दी है और बरकत अब शादीशुदा हो चुका है। इसने बताया, उसने बताया, ऐसा हुआ वैसा हुआ, तमाम चीजें गढ़ के उषा के जहन में ये कहानी घर कर दी गई कि बरकत की दूसरी शादी हो गई, माफ कीजिएगा, बरकत की शादी हो गई है। और इधर बरकत शादी करने को नहीं तैयार थे, क्योंकि दिल में उषा की तस्वीर बसी हुई थी। कमाल की प्रेम कहानी होती है ना, कहाँ से कहाँ पहुंच जाती है। लखनऊ विश्वविद्यालय में उस शाम जब बरकत और उषा एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले हुए एक दूसरे के साथ रहने की कस्में खा रहे थे, कहाँ किसे मालूम था कि नियति कहाँ पर ला पटकेगी। खैर, बरकत जोधपुर में उलझे थे और यहाँ लखनऊ में अब उषा के आंसू भी सूख चुके थे।
खैर, आठ महीने होते हैं, नौ महीने होते हैं, जब एक बरस होने को आता है तो बरकत के सब्र की सीमा जवाब दे देती है। अब बरकत कुछ भी कर देने को तैयार थे, मगर जोधपुर में रहने को नहीं तैयार थे। बरकत सोच चुके थे कि अब उन्हें अपनी मोहब्बत पानी है और इस मोहब्बत को पाने के लिए वो कुछ भी करेंगे। बस बहुत हुआ जुदाई का गम, अब नहीं। और बरकत कैसे भी करके तमाम तरीके के जुगाड़ लगा के हर संभव कोशिश करके, क्योंकि इसकी तैयारी वो महीनों से कर रहे थे कि कैसे आँखों में धूल झोंकी जाए, क्योंकि धूल सिर्फ़ परिवार वालों की आँख में नहीं झोंकनी थी, सरकार की भी आँख में झोंकनी थी। बड़ा मुश्किल काम था ये, मगर मोहब्बत है ना, जो शीशे से पत्थर तोड़े उसका नाम मोहब्बत है। खैर, बरकत ने भी संभव को असंभव करने का ठान लिया था और धीरे से ही सही उस नामुमकिन को मुमकिन करते हुए बरकत एक बरस के बाद सब कुछ छोड़ के मंत्री पद, ज़िम्मेदारी, सियासत सब कुछ परे हटा के जोधपुर से सीधा लखनऊ पहुँचते हैं। लखनऊ के स्टेशन पर उतरते हैं तो मानो बरकत को उनका मुकाम मिल गया था, मगर असली मंजिल तो बाकी थी। बरकत उषा की एक शक्ल देखने के लिए बेताब थे, दिल में न जाने कितने ख्याल उमड़ रहे थे, कैसी होगी उषा, क्या सोचती होगी, मेरे बारे में क्या सोचती होगी, कहाँ होगी। जल्दी से भागते हुए लखनऊ विश्वविद्यालय आते हैं और सीधा उषा मेहता के हॉस्टल की तरफ़ जाते हैं। उषा के कमरे पर पहुँचते हैं तो कमरे के गेट पर ताला लगा हुआ था और नाम पट्टिका पे उषा मेहता नहीं, किसी दूसरी छात्रा का नाम चस्पा था। बरकत को समझ नहीं आया, हुआ क्या, कहाँ गई उषा? अगल बगल के कमरों में झांका, कहीं किसी नाम पट्टिका पे उषा का नाम नहीं था। उषा को ढूंढते ढूंढते बरकत उषा की सहेलियों के पास गए, उनसे पूछा, पता चला उषा तो हॉस्टल में रहती ही नहीं है, कहाँ गई उषा? ढूंढते हुए बरकत लखनऊ विश्वविद्यालय के तमाम प्रोफेसर्स के पास गए, किसी प्रोफेसर के पास कोई जवाब नहीं था। बरकत पूरे लखनऊ विश्वविद्यालय के हर प्रोफेसर से मिल लेना चाहते थे ताकि उषा से मिलने की हर उम्मीद, कोई एक उम्मीद ऐसी ना हो जो उम्मीद बरकत के हाथों से निकल जाए। इसी उम्मीद में बरकत नाउम्मीद होते हुए भी उस उम्मीद की तलाश में हर एक प्रोफेसर के पास जाकर उस प्रोफेसर से उषा का पता पूछते थे। एक प्रोफेसर था जिसने बरकत को वो दिया जिसकी बरकत को तलाश थी, या यूँ कहूँ जिसने बरकत को वो दिया जो बरकत कभी लेना नहीं चाहते थे। उस प्रोफेसर ने बरकत से बताया कि उषा वो तो लंदन चली गई, बहुत परेशान थी यहाँ रहते हुए, बहुत दुखी हो गई थी, बहुत गुमसुम सी रहती थी। अचानक एक दिन हम लोग के पास आई और बोली कि अब वो हायर स्टडीज के लिए लंदन जाने वाली है, क्योंकि अब उसका लखनऊ में कुछ है नहीं।
बरकत को मानो ऐसा झटका लगा कि पाताल में समा गए बरकत। लखनऊ सब कुछ छोड़ के अपनी उषा से मिलने के लिए आए थे और यहाँ आए तो उषा ही नहीं थी। लंदन में कहाँ है किसी को कुछ नहीं मालूम है। उषा का घर भी बरकत जानते नहीं थे, क्योंकि महज साल डेढ़ साल के फासले के बीच इतना सब कुछ घट चुका था कि किसी को कुछ नहीं मालूम था। बरकत मायूस होकर लखनऊ विश्वविद्यालय के मुख्य द्वार से जब निकल रहे थे तो मानो बरकत की दुनिया छूटी चली जा रही थी। बरकत को लग रहा था सब कुछ खत्म, अब उषा नहीं है तो जिंदगी में रौनक कहाँ। बरकत जोधपुर वापस आ जाते हैं, सियासत शुरू कर देते हैं, मगर ये वो बरकत नहीं थे जो बरकत कभी पहले हुआ करते थे। जिंदा दिल, हंसी मजाक करने वाले, गुमसुम रहते थे, गंभीर हो गए थे। सबको बरकत का ये परिवर्तन नजर आ रहा था। खैर, बरकत को लगा अब नियति कुछ और ही चाहती है, ऊपर वाले ने जुदाई का गम तकदीर में लिख दिया है, तो खैर कोई बात नहीं। दो बरस हो गए, परिवार वालों ने फिर से शादी की रट लगाई तो बरकत ने साफ कह दिया, ना, अगर जिंदगी में उषा नहीं तो कोई नहीं, अगर उषा से शादी नहीं तो किसी से भी शादी नहीं। कमाल की बात है ना, यहाँ बरकत शादियों को मना करते जा रहे थे और वहाँ उषा के जहन में बरकत की शादी की तस्वीर चस्पा हुई थी। खैर, ऐसे ही तीन चार बरस हो गए। अब बरकत के जहन से भी उषा के दोबारा मिलने की उम्मीद टूट चुकी थी। मगर कहते हैं ना, जब सब कुछ टूट जाता है तो जो बचा रह जाता है उसे मोहब्बत कहते हैं। मोहब्बत के इसी इम्तिहान में बरकत और उषा दोनों अव्वल दर्जे से उत्तीर्ण होकर निकले थे। दोनों एक दूसरे से जुदा तो इतने थे कि एक दूसरे के बीच सात समंदर समा जाएं, मगर सात समंदर पार रहकर भी जी एक दूसरे के लिए ही रहे थे। बरकत के जहन में भी सिर्फ और सिर्फ उषा की तस्वीर थी और उषा की आंखों से बहते आंसुओं की हर बूंद में सिर्फ और सिर्फ बरकत का अक्स। अब जिम्मेदारी एक दफा फिर नियति के कंधों पे थी, जिसने इन दोनों को जुदा किया था, अब वही नियति इन दोनों को मिलाने वाली थी। देखते जाइए नियति का चक्कर कैसे घूमता है और कैसे सात समंदर दूर बैठे ये दोनों फिर से एक दूसरे के करीब आते हैं। दिल्ली का मौसम था और दिल्ली के मौसम में फिराक साहब की दावत थी। अब दिल्ली का मौसम और फिराक साहब की दावत वैसे जुगलबंदी गजब की। फिराक साहब, फिराक गोरखपुरी मशहूर शायर, दावतें देने में उस्ताद और दावत ऐसी मशहूर कि आज तक याद की जाती है, जैसी फिराक साहब दावत देते थे वैसी दावतें दी ही नहीं जाती हैं। एक दावत में सियासतदार से लेके सिनेमाई जगत के दिग्गज और तमाम बिजनेस घरानों से लेकर पत्रकार जगत के तुर्क, तमाम शायर शायराएं तो रहेंगी ही रहेंगी। फिराक साहब की दावत बहुरंगी होती थी और फिराक साहब ने इसी दावत में बतौर सियासतदार निमंत्रित किया था बरकत मियाँ को और अपने एक बचपन के दोस्त को भी बुलाया था, नाम मिस्टर मेहता। मिस्टर मेहता जो फिराक साहब के बचपन के दोस्त थे।
अब दिलचस्प देखिए कि ये मिस्टर मेहता कोई और नहीं, उषा मेहता के पिता थे। उषा मेहता के पिता जिनके दोस्त थे फिराक साहब, जिन्होंने रखी थी दावत और उस दावत में बुलाया था बरकत मियाँ को। खैर, निमंत्रण पत्र तो मिस्टर मेहता को मिल गया था, मगर जिस दिन पार्टी थी ठीक उसी शाम उनकी तबीयत अचानक बहुत खराब हो गई और उनकी देखभाल के लिए और छुट्टी बिताने के लिए उन दिनों उनकी बेटी उषा मेहता लंदन से भारत आई हुई थी। वे उषा से कहते हैं, बेटा मैं तो नहीं जा पा रहा हूँ फिराक साहब की दावत में, ऐसा करो मेरी तरफ से तुम चली जाओ, जाओ जरूर, क्योंकि उन्होंने बड़े दिल से मुझे बुलाया था। उषा घर से उस पार्टी में जाने के लिए निकलती हैं जिस पार्टी में बरकत मौजूद थे। सोचिए, नियति जब एक दूसरे को मिलाने पर आती है तो कैसे मिलाती है। फिराक साहब की उस पार्टी के बीच बरकत और उषा एक दूसरे के सामने खड़े होते हैं। फिराक साहब के सामने बरकत और उषा की नज़रें मिलती हैं और नज़रें क्या मिलती हैं, मानो नज़रें एक दूसरे में समा जाने को बेताब होती हैं। फिराक साहब बैठे होते हैं, दावत चल रही होती है, शेर व शायरी का मौसम होता है, मगर महफिल में ध्यान किसका था? ध्यान तो बस एक दूसरे के लिए था, बस एक दूसरे में लगा हुआ था, क्योंकि बरकत सिर्फ और सिर्फ उषा से मिलकर तमाम शक सुबह संदेह मिटा डालना चाहते थे और उषा जल्दी से जल्दी बरकत से मिलकर अपने दिल का वो बोझ हल्का करना चाहती थी, पूछना चाहती थी बरकत से कि क्यों दिया इतना बड़ा धोखा। गुस्सा भी था और मोहब्बत भी, आंखों में नमी भी थी और चेहरे पर तेवर भी। और जब मोहब्बत और गुस्से का मिलन होता है ना जनाब, तो जो बनता है उसे कातिलाना मेल कहते हैं। खैर, मौका ढूंढते ढूंढते ही सही फिराक साहब की इस महफिल के बीच, फिराक साहब के बंगले के अहाते में ये दोनों एक दूसरे के साथ खड़े हुए होते हैं और मौका मिल ही जाता है इन दोनों को एक दूसरे से दो मिनट की बातचीत करने का। फिराक साहब के बंगले के अहाते में चार बरस के बाद बरकत और उषा एक दूसरे के सामने खड़े होते हैं और फिर जो बातें होती हैं उसे इतिहास कहते हैं। बरकत और उषा एक दूसरे की आंखों में देखते हैं और फिर उषा तंज भरे अंदाज में बरकत से पूछती हैं, कैसी चल रही है बरकत साहब आपकी शादीशुदा जिंदगी? बरकत उषा की ओर देखते हैं और कहते हैं, शादीशुदा जिंदगी? उषा के इस एक वाक्य के पीछे उषा के न जाने कितने भाव थे। उषा की आंखों से बरबस या आंसुओं की वो बूंदें झलक आई थीं जो हर प्रश्न से जुड़ी हुई थीं। उषा अपने दिल का गुबार निकाल रही थी और गुस्से में पूछा, और क्या बरकत मियां, आपकी शादीशुदा जिंदगी कैसी चल रही है बताइए।
बरकत उषा की ओर देखते हैं और बेहद गंभीर होते हुए कहते हैं, उषा कुछ भी कहना मगर ये ना कहना कि मैंने शादी की। ना जाने कितने रिश्ते आए मगर किसी रिश्ते पर हाँ नहीं की, क्योंकि इस दिल में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी तस्वीर थी। अगर जिंदगी में तुम नहीं तो कोई और नहीं, अगर शादी तुमसे नहीं तो किसी और से नहीं। सवाल ही नहीं उठता है। शादी करनी थी तो सिर्फ और सिर्फ तुमसे करनी थी, तुम थी नहीं तो शादी कैसे करता? तो शादीशुदा का तो कोई सवाल ही नहीं है। और रही बात जिंदगी, तो मेरे बिना तुम्हारी जैसे कट रही थी वैसी ही तुम्हारे बिना मेरी कट रही है। बरकत के इस एक जवाब ने मानो उषा के दिल पे लगे तमाम जख्म भर दिए थे। उषा की आंखों से आंसुओं का वो फव्वारा फूट पड़ता है जिसमें न जाने कितने भाव थे। और उषा और बरकत एक दूसरे का हाथ थामे फिराक साहब के बंगले के उस अहाते में खड़े हुए होते हैं और एक दूसरे को वचन देते हैं कि बस अब बहुत हुआ, अब चाहे ज़माना बीच आ जाए, चाहे दुनिया बीच आ जाए, अब एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। और ये मोहब्बत मुकम्मल दास्तान में तब्दील हो जाती है दिल्ली में फिराक साहब के बंगले के अहाते में।